नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टडी Glows पर। दोस्तों, शराब कितनी पी जाए जो कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक ना हो, इसका कोई भी स्टैंडर्ड, कोई पैमाना नहीं है। लेकिन रिसेंटली आप लोगों ने कुछ केसेस देखे होंगे, खासतौर पर रिसेंटली देहरादून के अंदर इनोवा कार का जो एक्सीडेंट हुआ है, जिसने छह जवान लोगों को यानी कि मौत मौत तक उनको पहुँचा दिया है। तो बेसिकली आखिरकार ये घटनाएँ क्यों हो रही है और इंडियंस इस बात को क्यों नहीं समझ पाते हैं कि अल्कोहल का कंजप्शन जो है उनके ब्रेन के लिए, उनके फ़िज़िकल अपीयरेंस के लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता है। लेकिन आज सरप्राइजिंग थिंग आपको पता लगने वाली है कि आखिरकार कितना जो है वो ड्रिंक लिया जाए ताकि वो सही हो, कोई उसके अंदर कोई भी गड़बड़ ना हो, है ना, ब्लैकआउट ना हो, आपका जो प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स है, यानी कि हम ब्रेन की बात कर रहे हैं, वहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो आज का लेक्चर बड़े ध्यान से सुनिएगा आप लोग, कहीं ना कहीं ये कुछ जो इंसिडेंट है उनसे भी रिलेट करता है। चलिए, तो रिसेंटली 20 नवंबर के दिन एक एडिटोरियल जो है पब्लिश होता है, how much booze is too much, यानी कि कोई ड्रिंक का क्या पैमाना है, कितना वो ठीक है, है ना, और वो आंसर जो है आपको बड़ा सरप्राइज करने वाला है। हम लोग आगे बढ़ें घटना के अंदर, यानी कि कहानी के अंदर, उसमें सबसे पहले आप लोग ये सुनिए। रिसेंटली 11 नवंबर की घटना है। 11 नवंबर के दिन देहरादून के अंदर एक्सीडेंट होता है। सुबह सुबह के रोज, मतलब लगभग एक बजकर और पचपन मिनट के आसपास, इनोवा जो कार थी इसकी रफ्तार बड़ी तेज थी, लगभग 150 किलोमीटर पर आवर। होता क्या है वो सुनिए। उस दिन क्या होता है कि एक रेड कलर की जो कार थी और ये जो इनोवा कार है, इन दोनों के अंदर रेस चल रही होती है। ये जो इनोवा कार है ये इन्होंने नई नई ली थी और उस नई कार लेने की खुशी में ये पार्टी कर रहे थे। अचानक से वहाँ से एक रेड कार जो है वो गुजरती है और इनको लगता है कि रेस शुरू हो गई है, वो कि वो भी स्पीड में, ये भी स्पीड में, रेस शुरू हो चुकी है। रेस इन्होंने शुरू कर दी और जैसे ही आ, सामने जाकर एक क्रॉसिंग आती है और वहाँ पर एक ट्रक सामने से आ रहा होता है, तो जो दूसरी कलर की रेड कलर की कार थी उसने तो अपने आप को मोड़ लिया था, लेकिन ये अपने ब्रेक जो है कार के ब्रेक वो नहीं लगा सके और उनका एक्सीडेंट होता है, छह लोग उसके अंदर मारे जाते हैं। इसके अंदर दो रीजन सामने निकल कर आए। पहला रीजन तो ये था कि कार की स्पीड बहुत ज्यादा थी, कंट्रोल नहीं कर पाए और वो एक ट्रक से जाकर टकरा गए। दूसरी और सरप्राइजिंग थिंग ये है कि जिस समय ये ब्रेक को अप्लाई कर रहे थे उस समय ब्रेक अप्लाई नहीं हो पाए। रीजन रीजन ये था कि जो शराब की बोतल थी वो बोतल ब्रेक के नीचे जाकर फंस गई थी, अब वो ब्रेक जो है वो पुश नहीं हो पा रहा था। ये दूसरा है। ये कारण कहाँ पता चले हैं, इन कारणों को आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि टॉक्सिकोलॉजी की जो रिपोर्ट है वो अभी तक पेंडिंग है, लेकिन पुलिस ने जो अपने इनिशियल इन्वेस्टिगेशन के अंदर ये बताया है कि वो सभी लोग जो है पार्टी के अंदर गए हुए थे और कंज्यूम ड्रिंक जो है उन्होंने कंज्यूम किया। साथ ही के अंदर उनकी जो स्पीड थी वो 150 किलोमीटर पर आवर की उनकी स्पीड थी, इनोवा कार उनके पास में थी। तो ऐसा बताया है पुलिस ने रिपोर्ट के अंदर कि वो ड्रिंक कंज्यूम किए हुए थे, इसलिए कार की स्पीड ज्यादा थी, कंट्रोल नहीं कर पाए। बॉटल जो कि ड्राइवर जहाँ पर गाड़ी चलाता है वहाँ पर ब्रेक के नीचे जाकर फंस गई, इसलिए वो ब्रेक नहीं लगा पाए। और आप वास्तव में मानेंगे नहीं, एक बार मेरे साथ में भी ऐसा हुआ है।
क्या हुआ कि बच्चे जो है वो गाड़ी के अंदर कुछ खिलौना खेलते रहते हैं। अब वो खिलौना जो था जो था आ, मैं कुछ सामान लेने के लिए गया था और वो बच्चा गाड़ी में खेल रहा था। खिलौना जो था वो ड्राइवर सीट के नीचे की तरफ़ जाकर गिर गया और धीरे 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 खिसकता हुआ वो ब्रेक के नीचे चला गया। और उस दिन फिर वो ब्रेक जो है वो नहीं लग रहा था। मैं कह रही क्या हो रहा है? ब्रेक क्यों नहीं लग रहा है? मैं पुश कर रहा हूँ, पूरा ब्रेक क्यों नहीं लग रहा है? तो फिर मुझे लगा कि ब्रेक फेल हो गए, ठीक ढंग से नहीं लग रहे हैं। फिर लेकिन कुछ देर बाद में मैं अपने डेस्टिनेशन के ऊपर पहुँच गया और जैसे मैंने उतरा, मैंने वहाँ पर जैसे गाड़ी की लाइट ऑन होती है अंदर की, तब पता चला कि कुछ फंसा हुआ था नीचे, वो खिलौना मुझे दिखा। मैं कह रहा बच गए। तो ये दुर्घटनाएँ कई बार हो जाती हैं। तो आप लोगों को थोड़ा सा इसके बारे में अवेयर होना चाहिए। Why alcohol is so dangerous for young adult brain हमारे दिमाग के लिए क्यों घातक है उसके बारे में देखेंगे। दोस्तों, आप लोग हमारे हंड्रेड डेज़ के चैलेंज के साथ में ज़रूर जुड़िए। ये लाइफ चेंजिंग कोर्स है और ऐसे हंड्रेड डेज़ के चैलेंज बहुत कम देखने को मिलते हैं। मेरा ये मानना है आप लोगों से कि आप अगर आप जीवन में सफल होना चाहते हैं तो कंसंट्रेशन और फोकस की अहमियत समझिए आप। आपके पास में एक लिमिटेड टाइम पीरियड है, उसमें आपको सक्सेस हासिल करनी है। लेकिन अगर आपने उन गोल्डन डेज़ को यूँ ही समय जो है वो खराब कर दिया तो आप नहीं कर पाएँगे। इसीलिए आप इस कोर्स के साथ में जुड़िए, आपको टेक्निक्स बताई जा रही हैं कि कैसे आप पोर्नोग्राफी से दूर हट सकते हैं और अपने कंसंट्रेशन फोकस को वापस से प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही के अंदर आपके ब्रेन को वापस से रीप्रोग्राम कैसे किया जाए, तो ये कोर्सेज की प्राइस काफ़ी कम कर दी गई है थ्री डबल नाइन के अंदर, आप लोग उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। लेकिन ये ज्वाइन नहीं करना है आपको। देवदास देखा है आपने, देवदास नशे के अंदर चूर, दुनिया से बेखबर, जो चल रहा है वो मस्त चल रहा है है ना। लेकिन देवदास को क्या पारो मिली, है ना? पारो मिली नहीं, पारो तो मिली नहीं मिली, लेकिन मौत ज़रूर मिल गई। तो ड्रिंक करने के बाद कुछ देवदास जैसी हालत हो जाती है। जब ब्रेन की हम लोग बात करते हैं तो ब्रेन के कई सारे पार्ट होते हैं। जैसे हम लोग बात करते हैं सेरिबेलम की बात करते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम की हम लोग बात करते हैं, मेडुला की बात करते हैं, हाइपोथैलेमस की बात करते हैं, हिप्पो हिप्पो कैंपस की बात करते हैं, सेरेब्रम कॉर्टेक्स की बात करते हैं। हर एरिया पर कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट होता है। जैसे मान लीजिए कि हम लोग अगर बहुत अच्छे की बात करें तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर देखिए हिप्पो कैंपस की ब्लैकआउट्स आपको होते हैं, आपकी मेमोरी लूज होना शुरू हो जाती है, कम होना शुरू, reduce reception to learn new information, आप नई चीज़ों को नहीं सीख पाते हैं जब आप ड्रिंक करते हैं रेगुलर, ठीक है। जैसे मेडुला के अंदर स्लो ब्रीथिंग आपको होती है, लो बॉडी टेम्परेचर होता है, कोमा के अंदर भी आप जा सकते हैं, बहुत सारे सिम्टम्स हैं, बॉडी का बैलेंस खराब होने लगता है, धीरे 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 आपको सिम्टम्स जो है दिखाई देने लग जाते हैं। तो अल्कोहल जो है वो आपके ब्रेन के ऊपर गजब की साइड इफ़ेक्ट करती है, ठीक है। चलिए और आपको बताता हूं, भारत के अंदर लगभग 18.7 परसेंट लोग जो है वो अल्कोहल को कंज्यूम करते हैं, ज्यादा ही करते होंगे, ज्यादा ही करते होंगे, लेकिन वो एज जो है वो एज कितनी है, 15 की है, उसमें इतने लोग हैं। अर्बन के अंदर 16.5, रूरल के अंदर 19.9, और सबसे ज़्यादा जो इस एज ग्रुप के लोग हैं वो अरुणाचल प्रदेश के अंदर है 52.6 सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश के अंदर अल्कोहल कंज्यूम किया जाता है और खासतौर पर वुमेन्स के द्वारा। उसके बाद में तेलंगाना, सिक्किम, अंडमान एंड निकोबार, मणिपुर, गोवा और फिर छत्तीसगढ़। कुछ हमारे पास में स्टेट ऐसे भी हैं जो कि बहुत कम कंज्यूम करते हैं, जैसे लक्षद्वीप 0.4 परसेंट, गुजरात के अंदर 5.8 परसेंट, जम्मू कश्मीर के अंदर 8.7 परसेंट, राजस्थान के अंदर 11 परसेंट, महाराष्ट्र के अंदर 13.9 और यूपी के अंदर 14.5। ये केवल एक पर्टिकुलर एज ग्रुप के लिए है, ठीक है। तो अल्कोहल कंज्यूम जो है वो धीरे धीरे भारत के अंदर बढ़ रहा है। According to the American Association for Cancer Research, उनका ये कहना है कि अल्कोहल के कारण जो कैंसर का खतरा है वो लगभग पांच परसेंट होता है, जबकि अल्कोहल के कारण जो ओबेसिटी आती है, मोटापा जो आता है, वो 7.6 परसेंट लोगों को होता है। उसके अंदर अल्कोहल कहीं ना कहीं जिम्मेदार होती है और अल्कोहल के कारण लोग सिगरेट पीना भी जो है सीख जाते हैं, शुरू कर देते हैं 19.3 परसेंट। तो अल्कोहल जो है वो कहीं ना कहीं जिम्मेदार है, रिस्क फैक्टर जो है वो प्रोड्यूस करता है। मेडिटेरियन जो डाइट है, मेडिटेरियन डाइट के अंदर अल्कोहल को मस्ट की कैटेगरी में वो खाने के साथ में इसको लेते हैं, लेकिन बाद में उनको समझ में आया कि इसको रिमूव करना पड़ेगा क्योंकि रिस्क फैक्टर जो है वो उसके अंदर ज्यादा है। इसीलिए वहाँ पर अंडर 35 जो एज है उन्होंने इसको वहाँ से रिमूव कर दिया कि 35 साल से कम जो है वो डाइट के अंदर इसको शामिल नहीं करेगा। और उसके बाद में धीरे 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 इन्होंने वहाँ से डाइट के अंदर अल्कोहल को कंज्यूम करना छोड़ दिया। तो कहीं ना कहीं इनको ये पता लगा होगा कि यार ये तो डाइट का हिस्सा नहीं हो सकता है। कई यूरोपियन कंट्रीज आज भी हैं क्योंकि डाइट के अंदर अल्कोहल जो है उसको कंज्यूम करती हैं। जैसे आप लोग यहाँ पर देखिए, जैसे हम लोग बात करें टकीला, देखिए अलग अलग तरीके के होते हैं, मैं तो इतना ज्यादा डेप्थ में जानता भी नहीं हूं, लेकिन टकीला देखिए, टकीला शॉट थर्टी एम एल और उसके अंदर अल्कोहल कंटेंट होता है थर्टी, थर्टी फाइव से फिफ्टी फाइव परसेंट। फिर है स्प्राइट्स है ना, विस्की, गिन, वोदगा, रम है ना, इसके अंदर देखिए आप लोग फोर्टी परसेंट तक अल्कोहल होता है। फिर वाइन के अंदर 12 टू 15 परसेंट जो है अल्कोहल कंटेंट होता है। बियर जो होती है, जैसे स्ट्रॉन्ग बियर है तो 12 परसेंट और रेगुलर बियर है तो 5 परसेंट उसके अंदर अल्कोहल होता है। तो मतलब कई बार कहते हैं, कुछ लोग ये कहते हैं कि यार बियर के अंदर कोई भी अल्कोहल कंज्यूम नहीं होता, वो तो केवल एक सॉफ्ट ड्रिंक के तौर पर है, लेकिन उसके अंदर भी अल्कोहल होता है। गुमराह करते हैं, जो नहीं पीते ना उनको गुमराह करते हैं कि नहीं नहीं कुछ भी नहीं होता तो पी ले इसके अंदर क्या होगा इससे, है ना। तो बेसिकली क्या है कि भारत के अंदर इसको लेकर अवेयरनेस बहुत ज्यादा कम है, है ना, बहुत ज्यादा कम है। Alcohol is a big problem problem in India where a 2018, 2018 के अंदर WHO report के अंदर यह कहा गया था कि भारत के अंदर 2.6 जो लैख डेथ है एनुअली वो किसके कारण होती है, लीवर सिरोसिस के कारण होती है, कैंसर के कारण और रोड एक्सीडेंट्स के कारण। A study initiated by the Union Ministry of Social Justice and Empowerment in 2019 said the almost 15% of the population, लगभग 16 करोड़ भारतीय जो हैं जिनकी एज 10 से 70 साल के बीच में है, वो क्या करते हैं, अल्कोहल को यूज करते हैं। तो ये तो हुए इसके साइड इफेक्ट। अच्छा, बात करते हैं कि किसके लिए कितनी ठीक है। अब हम लोग उस पॉइंट पर आते हैं जिसके लिए आप लोग इंतजार कर रहे थे, सर ये बताइए कितना पी सकते हैं। तो उसके लिए यह है कि यूएस This defined has having no more than two drinks, यानी कि दो ड्रिंक्स जो है वो किसके लिए है, मैन के लिए, और एक ड्रिंक जो है एक दिन के अंदर वो वुमेन्स के लिए बताई गई है कि आप इतनी ही पीजिए, इससे ज्यादा मत पीजिए। मतलब वो कहीं ना कहीं जो है वो उसको रिकॉग्नाइज कर रहे हैं कि इतना पीजिए आप। हमारे भारत के अंदर ये कल्चर नहीं है, लेकिन वो कह रहे हैं कि ठीक है, दो ड्रिंक जो है वो महिलाओं, पुरुषों के लिए है और एक ड्रिंक जो है वो वुमेन्स के लिए है। और जब भी ड्रिंक्स को हम लोग काउंट करते हैं तो ऑन्स के अंदर काउंट करते हैं, है ना। ऑन्स के अंदर जो है वो हम लोग काउंट करते हैं, जैसे twelve ounce, twelve ounce beer has about the same amount of alcohol. 12 ounce beer के अंदर सेम अमाउंट अल्कोहल का होता है as 5 ounce glass of wine, मतलब 5 ऑन्स, ठीक है, पांच 5 ऑन्स जो वाइन का होता है उस, उन दोनों को अगर इक्वल करेंगे तो दोनों के अंदर अल्कोहल बराबर होता है, ठीक है। इस तरीके से उसको डिफाइन किया है। In most European nation the minimum age is 18 year, 18 साल जो है यूरोपियन कंट्रीज के अंदर 18 साल मिनिमम है और यूएस के अंदर 21 साल जो है वो मिनिमम एज बताई गई है, मतलब इससे कम उम्र के लोग जो है वो वहां पर अल्कोहल कंज्यूम नहीं कर सकते। तो पुरुष जो है वो एक दिन के अंदर दो ड्रिंक से ज्यादा ना ले और महिलाएं जो है वो एक ड्रिंक से ज्यादा नहीं ले, फिर उनके लिए जो है एडवर्स इफेक्ट होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन भारत के अंदर ये कल्चर नहीं है, आप थोड़ा इसे दूर रहिएगा, यही गुजारिश है। लेकिन रिसेंटली रिपोर्ट के अंदर ये तमाम बातें जो है वो पब्लिश की गई हैं। अब बात है देवदास की, तो देवदास तो बनना नहीं है, हमको इंसान ही बनते हुए जो है बने हुए वो रहना है। दोस्तों आप लोग हमारे 100 डेज के चैलेंज को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। ये 100 डेज का चैलेंज लाइफ चेंजिंग कोर्स है और काफी कम प्राइसेस के अंदर अभी आप लोगों को अवेलेबल होगा थ्री डबल नाइन के अंदर, ठीक है। चैनल के ऊपर नए हैं तो आप लोग एक बार जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।